देखी अगर आप लोग का एज जादा हो चुका है आप 45-50 साल के हो चुके हो और आप कोलकाता लोकेशन्स में जॉब्स फाइंड कर दे हो यानि की काम करना है साउथ हिंडिया नहीं जाना दूर दराज लोकेशन्स पे नहीं जाना तो ये जो कमपनी है ये आपका जो है निय दे को रूम मिलेगा नहीं मिलेगा directly से यहाँ पे रूम की facilities आपको मिल जाती है will problems आप को बिलकुल भी create नहीं होने वाला तो यहाँ पे रूम की facilities आप लोग को देखने को मिल जाएगी सो यहाँ पे खाने की बात है तो खाने के लिए आपको cheapest इस्ट केंटीन फैसिलिटीज भी मिलता है इन फैक्ट इंफोर्मेशन अच्छे समझेगा उसके बाद में आप लोग डेरेक्ट पिरिया मेडम को कॉल कर सकते हैं यह जो जॉब से यह पिरिया मेडम के तरफ से अपडेट किया गया है और आप लोग इस जॉब के लिए पिरिय प्लास्टिक जो होता है वो मैनुफैक्टिरिंग करती है तो फ्लेक्स बैनर मैनुफैक्टिरिंग कंपनी है जॉब प्रोफाइल्स इसमें जो होने वाला हेलपर्स का है डेजिगनेशन क्वालिफिकेशन में है एनी पास केंडिडेट कें डूइट राइट नाउ फाइब एट पास, एनी पास कैंडी रेट can definitely, you can do it, age limitation minimum 18 है, maximum 45 यर से, तो below 18 वाले नहीं चलेंगे, अबो 45 वाले नहीं चलेंगे, हाँ 50 साल तक वाले भी कैंडी रेट उस case पे चलेंगे, जब उनका देखने में body shapes अच्छा हो, male कैंडी रेट अपली केबल है, salary का जो structure है, as a trainer का जो salary है, सारह 13,000 से 15,000 रुपे परती महीना है, accommodation मिल जाएगा, location इसका धूला गर कोलकता में होने वाला है, duties में 12 घंटे की shifting है, same day joining process होने वाला है, यहाँ पे प्रिया मेडम का contact information online मैंने दे दिया है, यह नौकिरी पूरी तरीके से आपको 100% जनविली मिलेगा, कोई दिकत वाल बात नहीं है, देखिए, आप लोग helpers का job research करते होते हो, बहुत जगह पे helpers का job आप लोग find करते हो, लेकिन आप लोग को नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे आप लोग को helpers का job देखने को मिलेगा, वो भी बहुत easy process के साथ में, immediately convenience करे, talking करे, और बात करे, well jobs प्राप करे, और सकते हैं कि मुझे jobs मिलेगा, लेकिन fake मिलेगा, ऐसा नहीं होता, मैं किदर भी देख के बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, आप यह मसूच है, मैं देखके इदर उधर बात कर रहा हो, ऐसा कोई बात नहीं, मैं अभी जो वीडियो सुट कर रहा हूं, रात के दो बज़े मैं